शो में आगे बढ़ने से पहले आईए आपको सबसे पहले आज का पहला माहा उपाए बता देती हूं बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता ऐसे में टेबल पर बच्चों के कमरे में पीले या हलके रंके गणेश जी की मूर्ती लगाए और उनको बोले कुछ देर उनको देखियों और फिर पढ़ने बैठें ये प्रॉब्लम दूर होगी आई आपको आज का दूसरा माहा उपाए क्या है अब ये बताती हूं अगर जॉब मिलने में प्रॉब्लम आ रही है इंटर्व्यू देने जाएं तो मा के चर्णों का तिलक एक चांदी के सिक्के पर लगाकर उसको पेपर में लपेट कर पॉकेट में रखें इससे आपके अंदर कॉंफिदेंस की ग्रोथ होगी और आप अच्छे से इंटर्व्यू देकर आएंगे शो में जानते हैं क्या है आज का तीसरा माहा उपाए क्या आपको नौकने जाने का खत्रा सता रहा है लोगे का छला बाएं हाथ की मिदल फिंगर में साटडे की शाम को आप पहन लीजे ये प्रॉब्लम सॉल्फ होगी अब हम जानेंगे क्या है आज का चौथा माहा उपाए क्या आपके घर में कोई बहुत समय से बीमार चल रहा है देखिए आपको डॉक्टर को तो जरूर दिखाना है साथ में आप ये उपाए कर सकते हैं अगर शनी का कोई दोश है तो ऐसे में घर में कोई न कोई लगातार बीमार रहता ही है ऐसे मैं आप पीपल की पेर की नीचे सरसो का तेल का दीपक साटरड़े शाम को जलाएं इसे शनी दोश काम होता है अब आपको आज का पांच वार आखरी माह उपाई बताती हूँ शादी का रिष्टा पक्का करने जा रहे हैं तो घर से निकलने से पहले मा दुरगा को मीठे का भोग लगा करने के लिए सब मंगल होगा चाहें तो अपनी मनोकामना लिख कर चिट भी मा के चर्नों में रख सकते हैं मंनत जरूर पूरी होगी जब पूरी हो जाए तो चिट को मंदर में जाके चढ़ा है भाग्य मीटर पर आकिस्मत आपका कल कितना साथ देने वाली है प्लानिंग पूरी होगी या नहीं होगी कल को कैसे सुधारना है कल को कैसे अच्छा करना है आईए आपको बताते मेश राशी के लोगों को अपना कॉल सुधारने के लिए आज अपने घर के शाम में कपूर को जरूर जलाना है इससे नेगिटिविटी खत्म होगी लग साथ दे रहा है आपका 67% प्रिश्व राशी के लोग कल अपने घर में देशी घी का प्रसाद बना कर मा को भूग लगाएं खुद भी जरूर खाएं लग सपोर्ट कर रहा है 70% मिथुन राशी वाले लोग अपना कल सुधारने के लिए आपको आज ही कुछ खास करना है आपको बताती हूँ आपको क्या करना है आपको पक्षियों को दाना जरूर डालना है लग साथ दे रहा है 62% करक राशी वाले लोग कल मा के मंदिर में जाकर उन्हें चुनरी चड़ाएं लग साथ दे रहा है आपका 72% सिंग राशी वाले लोगों को अपने भविश्यों को सुधारने के लिए घर से निकलना है कल लेकिन मिश्री खाकर लग साथ दे रहा है 80% कन्या राशी वाले लोग कल किसी से लड़ाई जगरा नहीं करें आपकी गलती निकाली जाएगी इसलिए चुप रहें भाग्यसाथ दे रहा हैं आपका कल के दिन 56% तुला राशी की लोगों के लिए भी बहुत ही आसान उपाए हैं कल आपको सुभा केसर खाकर घर से बाहर निकल ना है लग आपको सपोर्ट कर रहा है कल 65% विश्यक राशी वाले लोग कल पंचामरित का भोग लगाकर प्रसाद के रूप में उसे ग्रहन करें लग आपको सपोर्ट कर रहा है 79% धनुर राशी वाले लोग कल मंदिर को अच्छे से साफ करें और उसमें ताजे पीले फूल लगाएं लग सपोर्ट कर रहा है आपको 63% मकर राशी वाले लोग कल मंदिर में बाहर बैठे गरीबों को कुछ खाने के लिए दान जरूर करें आपके काम बनेंगे लग सपोर्ट कर रहा है 73% कुम राशी वाले लोग कल खीर का प्रसाद बना कर भगवान को भोग लगाएं और गरीबों को बातें लग साथ दे रहा है आपका 81% और मीन राशी वाले लोग कल नया जूता खरीदे और अपने पुराने जूते जो काम के नहीं हैं किसी को दान करें लग सपोर्ट कर रहा है आपका कल के दिन 75%